हालो दोस्ता आप सभी को मैं नमस्कार आप सभी का रिटेल स्मार्ट इंवेस्टर यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे HDFC बैंक लिमिटेड के बारे में जैसा कि दोस्तो हम लोगों ने कुछ दिनों पहले HDFC बैंक लिमिटेड पर एक प्री रिजर्ट एनलेसिस का वीडियो अपलोड किया था और उस समय हम लोगों ने यह संभावना जताई थ कि इसके जो क्वाटर 3 के रिजर्ट जो की 16 जनवरी को आने वाले हैं वो काफी बहतरीन देखने को मिल सकते हैं ऐसी संभावना हम लोगों ने उस वीडियो में जताई थी और उस वीडियो को लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखे हैं आप चाहे तो वहाँ पर जा करके उस पुराने वीडियो को देख सकते हैं लेकिन अब दोस्तों आज 16 जनवरी है और SDFC बैंक अपने quarter 3 के रिजल्ट हम इन्वेस्टरों के सामने ले करके आ चुकी है और अब हम लोग इसके जो रिजल्ट आये हैं उसको हम लोग चेक करेंगे कि इसके रि के एक्सपेक्टेशन के अनुसार आये हैं कि नहीं तो यहाँ पर स्क्रीन पर दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं यह इस रिजल्ट को एनलाइज करने से पहले दोस्तों हम लोग इसके न्यूज को पॉल लेते हैं और हम लोग यहाँ पर अभी मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर जो न्यूज फ्लैस हो रहा है कि HDFC bank के जो quarter 3 के result हैं वो काफी अच्छे देखने को मिले हैं और इनके जो हैं और इनके assets quality में दबाव देखने को मिला है तो दोस्तों अब हम लोग अपने अस्तर से इसको चेक करने कोशिस करते हैं कि इनके result कैसे देखने को मिले हैं तो आएए दोस्तों हम लोग इसके result पर आते हैं और इसके result को analyze करते हैं फिर इस वीडियो के हंद में हम लोग इसके chart पर जाएंगे और इसके बाद हम लोग फिर यह predict करने की कोशिस करेंगे कि इसके जो share भाव है आने वाले दिनों में किस परकार से बदल सकते हैं तो दोस्तों इसके लिए हम लोग 5 मुख बातों पर हम लोग ध्यान देंगा कि इनके जो net income है यानी revenue वो बढ़े है कि नई profit बढ़े है कि छी NPA पर नज़र रहेगा इनके expenditure पर नज़र रहेगा और इसी काधार पर हम लोग इसको एनलाईज करेंगे और ये भी हम लोग कोशिस करेंगे कि चुकि अब ये कमपनी नौ महने का रिजल्ट पेस कर चुकी है तो कोवीड का असर इनके रिजल्ट पर कितना देखने को मिला है अब हम लोग यहाँ पर इसको एस्टिमेट लगाए कि कोवीड का असर SDFC बैंक के रिजल्ट को देखने को मिल रहा है या नहीं उसके बाद ही हम लोग इसके प्राइस को एनलाईज कर पाएंगे कि आने वाले दिनों में SDFC शेयर के भाव किस परकार से बदल सकते हैं तो सबसे पहले दोस्तों चलिए हम लोग इसके रिजल्ट का मिलान कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम लोग इनके रिजल्ट को देखें तो इस साइड में देखें यह राइट साइड में नाइन मन्स इंडेट रिज देखने को मिल रहा है वो सारे figure दोस्तों यह लाक में है मैं figure को करोड में बोलूँगा तो दोस्तों इनके अगर interest earned को देखा जाए तो हम लोग यहां पर देखने हैं कि interest earned जो हैं इनके quarter on quarter basis पर बढ़ते वे देखने को मिल रहे हैं और अगर हम लोग year on year मिलाएं तो यहां पर भी हम लोग इसके figure को बढ़ता हुआ देख रहे हैं तो हम लोग यह कर सकते हैं कि इनके जो interest earned है वो न केवल quarter on quarter बलकि year on year हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं अब चलिए दोस्तों इसके total income को हम लोग मिलाते हैं तो यहां अब देख रहे हैं कि HDFC bank जो है quarter 3 में 49,838 करोड का जो है इन्होंने revenue report किया है जो कि इनके जो quarter 2 में 38,438 करोड देखने को मिल रहा था तो इनके quarter on quarter net income में हम लोगों को तक्रिबन 3.64% का growth देखने को मिल रहा है और अगर हम लोग year on year मिलाए दोस्तों तो हम लोग आप देख रहे हैं कि year on year basis पर इनके जो revenue है total income है वो last year 38,325 करोड देखने को मिल रहा था जो कि इस बार बढ़ करके 49,838 करोड हो गया है तो year on year basis में इनके जो revenue है उसमें तक्रिबन 3.94% का jump देखने को मिल रहा है तो यह काफी तगड़ा jump है इतने बड़े bank के लिए अब अगर हम लोग दोस्तों 9 month period में इनके total income को compare करें तो इस बार यह 9 month period में तक्रिबन यहां पर देखिए काफी growth देखने को मिल रहा है यह करीब करीब एक लाख 14,975 करोड देखने को मिल रहा है 9 month period में और 9 month period लाष्ट यह अगर इसका compare करें तो यह एक लाख 8,781 करोड देखने को मिल रहा था तो इनके 9 month period में अगर हम लोग revenue growth की बात करें तो यह तक्रिबन 6% के आसपार इसमें growth देखने को मिल रहा है तो कुल मिला के हम लोग बोल सकते हैं कि revenue growth के मामले में total income growth के मामले में Corona का impact HDFC bank के result में देखने को नहीं मिल रहा है अगर इसके total income की बात करें कहें कि इसमें growth देखने को मिल रहा quarter on quarter, year on year और 9 month period में इनका growth देखने को मिल रहा है अब आए दोस्तों हम लोग इसके net profit के growth को भी देख लेते हैं कि net profit इनके बढ़े की नहीं बढ़े तो यहां पर दोस्तों हम लोग इनके जो quarter 3 के net profit का मिलान करें तो यह तक्रिमन 8,779 करोड देखने को मिल रहा है quarter 3 में जो कि quarter 2 में यह 77,002 करोड देखने को मिला था तो इनके जो quarter on quarter basis में इनके net profit में तक्रिमन 14% का growth देखने को मिल रहा है जो कि काफी तगड़ा growth है और अगर हम लोग year on year का मिलान करें दोस्तों तो लास्ट year इनके third quarter में जो net profit देखने को मिल रहा था वो 7,669 करोड देखने को मिला था तो इस परकार से हम लोग year on year basis पर इनके net profit में तक्रिमन साड़े 14% का jump देख रहा है तो यह काफी तगड़ा jump है दोस्तों अब अगर हम लोग 9 month period में इनके profit को देखें compare करें तो इसमें भी हम लोगों को तक्रिमन 17% से ज्यादा की विड़ी देखने को मिल रही तो हम लोग कुल मिला के बोल सकते हैं कि HDFC bank के जो quarter 3 के result आए हैं उसमें कोरोना का impact कहीं भी देखने को नहीं मिल रहा है नहीं इनके total income growth में देखने को मिल रहा है नहीं इनके net profit growth में देखने को मिल रहा है यह company काफी अच्छे डंग से अपना business रन कर पाई है इतना तो समझ में आ रहा है अब आए दोस्तों हम लोग यह मिलाते हैं कि इनके जो expenditure है वो बढ़े है या नहीं बढ़े है उसको हम लोग check कर लेते हैं यहां पर देखिए दोस्तों हम लोग interest expenditure यहां देखने को मिल रहा है यहां पर देखिए तो यहां पर इनके जो expenditure है interest expenditure यह घटते वे देखने को मिल रहा है यह देखिए यह year on year basis पर घटते वे देखने को मिले हैं और quarter on quarter भी हम लोग घटते वे देखने को मिले हैं तो हम लोग यह कर सकते हैं कि यह company जो है अपने expenditure को minimize की है जो की काफी अच्छी बात है और अगर इसके हम लोग यह देखें कि provisioning की है की नहीं तो यहाँ पर देखिए इनका जो provisioning level है वो भी लगभग पिछले साल से हलका सा इसमें growth देखने को मिल रहा है लेकिन last quarter यानि quarter two से को कम ही देखने को मिल रही है तो हम लोग यह कर सकते हैं कि company के उपर कोई इंपेक्ट देखने को नहीं मिल रहा है यह company अपने expenditure को भी कम रखने में सफल रही है और इनके जो provisioning है वो भी घटते वे देखने को मिले है अब आईए दोस्तों दोस्तों इसके जो NPA है वो देख रहे हैं यहां पर यह देखिए यहां पर GNPA देखने को मिल रहा है तो यह last quarter यानि quarter 2 में 1.08% था वो घट करके 0.81% होता है जो कि काफी अच्छा figure है और आईए दोस्तों अगर last year इनके quarter 3 के result से हम लोग मिला है तो last year इनके quarter 3 में GNPA 1.42% था तो इसमें भी हम लोग गि सकते हैं कि HDFC bank के जो result आये हैं दोस्तों वो काफी अच्छे आये हैं मेरे अनुसार तो इनके जो result है काफी अच्छे दिख रहे हैं अब आते हैं जब इनके result अच्छे आये हैं तो हम लोग इसमें किस परकार के इनके share भाव में उच्छाल देख सकते हैं या गिरावट यह जाना है इस वीडियो में कि HDFC के quarter 3 के result आये हैं हम लोगों ने जैसा expect किया था उस हिसाब से काफी सांदार देखने को मिल रहे हैं तो हम लोग कहीं न कहीं यह मान करके अब चले हैं कि इन अस्तरों से अब यह stock जो है उपर निकलने की कोशिस करेगा और आने वाले जो quarter ह उस समय तक यह stock जो है तेजी में जाता हुआ हम लोग देख पाएगा ऐसा हम लोग उमीद कर सकते हैं चुक़ी इसके result अच्छे आयह हैं तो मेरे हिसाब से इसके result को हम लोग okay कर देते हैं बाकि आप अपने हिसाब से इसके result को खुद anxiety करेंगें मेरे हिसाब से इनकी result में और मेरे हिसाब से आने वाले quarter तक इसके जो share भाव है वो हम लोग धीरे-धीरे उपर की और जाता हुआ देख पाएंगे और अगर दोस्तों हम लोग target लगाने की कोशिस करें कि आखिर किन लेबल तक ये stock जा सकता आने वाले दिनों में चुकि इसके result काफी अच्छे रहे हैं तो हम लोग वोने कुछ resistance और support यहाँ पर draw करके रखे हैं और यहाँ पर जो हम लोग को resistance देखने को मिल रहा है SDFC bank के share में 1463 रुपे पर देखने को मिल रहा है और यह share अल्रेडी 1466 रुपे पर closing दिया है तो यह अपने strong support के उपर ही trade कर रहा है तो हम लोग जो next resistance देखने को मिलेगा इस stock को वो 1911 रुपे पर देखने को मिलेगा इन अस्तर उपर तो हम लोग आने वाले दिनों में SDFC bank के share भाव को 1900 के आसपस जा करके trade करता हुआ देख पाएंगे ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ कर सकते हैं लेकिन दोस्तों याद रखे हैं market जो है अभी अपने उचतम अस्तर पर trade कर रहा है और इसमें कभी भी गिरावट देखने को मिल सकती है इसलिए जो है short term call न ले इस stock में तो अच्छा है लेकिन long term की बात करें दोस्तों तो long term के लिए मेरे तरब से इस stock को पूरी तरह से अजादी है खरीदने की और आपका अगर इसमें थोड़ा-थोड़ा S.I.P. mode में खरीदारी करके चलते हैं तो इस stock लंबे समय में आपको काफी अच्छा return दे सकता है तो दोस्तों आपने अभी तक मेरे वीडियो को वाच किया इसके लिए आपका धन्यवाद और मुझे मिदे कि आपने नेक्स वीडियो का इंतजार करेंगे तब तक कि लाप सभी को मैं नमस्कार